जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TipsWorld पर मैं लेकर आई हूँ schezwan सॉस से बनी एक नए तरीके का एक नया सा स्नैक्स। एक बार जब आप इसको बनाएंगे तो यकीनन बार-बार इसको बनाकर खाएंगे। तो चलिए झटपट आपको दिखाती हूँ कि आप इसको आसानी से घर पर कैसे बना सकते हैं। ये स्पाइसी और स्वीट सी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सबसे पहले आप एक कढ़ाई ले लीजिए, उसको मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लीजिए। जब ये गर्म हो जाए तब आप इसमें एक बड़ा चम्मच गार्लिक बटर इसमें डाल दीजिए और इसको मेल्ट कर लीजिए। अगर आपके पास गार्लिक बटर नहीं है तब आप नॉर्मल बटर में भी इसको बना सकते हैं। ये रेसिपी बटर में बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगती है। अब जब बटर पूरी तरीके से मेल्ट हो गया है तब आप दो बड़े प्याज ले लीजिए, उनको बारीक काट कर इसमें मिला दीजिए। ये रेसिपी चार लोगों के हिसाब से मैंने बनाई है, आप अपने हिसाब से इसकी मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब जब प्याज गुलाबी होने तक इसको भून लीजिए। चुटकी भर नमक डालकर इसमें अगर आप डालेंगे तो प्याज जल्दी ही भूनकर तैयार हो जाएगा। अब आप इसमें दो मीडियम साइज़ की बड़ी शिमला मिर्च ले लीजिए, उनको बारीक काट कर इसे मिला दीजिए। शिमला मिर्च को थोड़ा सा गला लीजिए, क्योंकि प्याज में हल्का सा नमक पड़ा हुआ है तो शिमला मिर्च आसानी से गलकर तैयार हो जाएगी। इसको चलाते हुए प्याज में अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जब ये पूरी तरह से गल गई है तब आप इसमें एक मीडियम साइज़ की लाल गाजर बारीक काट कर इसे मिला दीजिए। एक बात का ध्यान रखिएगा, इसमें टमाटर हमें नहीं डालना है। अब आप गाजर को ढक कर पका लीजिए, ये कुछ ही मिनटों में पक जाएगी। अब जब ये पूरी तरह से पककर तैयार हो गई है तब आप इसमें एक बड़ा चम्मच आप टोमेटो सॉस और दो बड़े चम्मच आप schezwan सॉस के इसमें मिला दीजिए। schezwan सॉस आप चाहे तो इसकी मात्रा बढ़ा भी सकते हैं अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं। मैंने सिर्फ दो बड़े चम्मच ही इसमें schezwan सॉस मिलाया है। अब इन दोनों को वेजिटेबल में अच्छे से डालकर आप मिक्स कर लीजिए और इसको मीडियम फ्लेम पर ही रखिएगा। अब जब ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं तब आप इसमें दो बड़े चम्मच सफ़ेद तिल, दो चम्मच मूंगफली दाना, दो पैकेट maggi का मसाला इसमें मिला दीजिए और इन सारे मसाले को आप मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो इसमें इस समय हल्का सा नमक भी मिला सकते हैं। और इस मैंने इसमें नमक नहीं मिलाया है क्योंकि maggi के मसाले में पहले से ही थोड़ा सा नमक मिला हुआ होता है, लेकिन अगर आप चाहें तो थोड़ा सा नमक इस टाइम मिला सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो कप पानी में maggi को डालकर उबाल लिया है। यहाँ पर मैंने प्लेन maggi ली है, इसमें मैंने कोई भी मसाला नहीं मिलाया है। जब ये पूरी तरह से पककर तैयार हो गई है तो इसका पानी पूरी तरह जब सूख गया है तब मैंने वेजिटेबल वाले मसाले में इसको मिक्स कर देना है और दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रखकर ही इसको गैस पर चलाते रहना है। और जब ये पूरी तरह अच्छी तरह से मिक्स हो गई तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। और ये देखिए झटपट तैयार हो गई है एकदम यूनिक schezwan सॉस के साथ maggi का एक नया स्नैक्स। अब झटपट आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए। ऐसे ही आसान रेसिपी देखने के लिए TipsWorld चैनल से हमेशा जुड़े रहिए। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।